IPL 2024 का 43-वा मुकाबला चेनाई सूपर किंग्स और सन्राइजस हैदराबाद के बीच आज शाम 7 बच कर 30 मिनिट पर 6 पॉक में खेला जाएगा इस माच से पहले सारच पॉइंट स्टेबल में 8 मैचों में 5 जीत और 10 अंकों के साथ 3 स्थान पर है VCS के 8 मैचों में 4 जीत और 8 अंकों के साथ 5 में स्थान पर काबिस है दोनों टीमों के बीच इस सीजन खेले गए पहले माच में सन्राइजस हैदराबाद ने 6 विकेट से जीत दर्श की थी हलाकि ये माच चेनाई सूपर किंग्स के होम ग्राउंड पर है इसलिए इस माच को जीतने की संभावना जादतर चेनाई के पास है दोनों टीमों के पास काफी अच्छा संतुलन है और दोनों टीमों के जादतर खिलाडी अच्छे फॉर्म में है लेकिन चलिए जानते हैं खिलाडियों के फॉर्म के अलावा और कौन सी चीज़े हैं जो मैच में बड़ा अंतर ला सकती है अगर तोनों टीमों के head-to-head records की बात करें तो अभी तक इनके बीच कुल 20 matches खेले गए हैं जिन में से 14 match चैनाई सुपर किंग्स में जीता है वहीं 6 में Sunrizes हैदराबाद को जीत मिली है वहीं पिच रिपोर्ट की बात करें तो M.H. उतंबरम स्टेडियम की पिच पर स्पिन्रो को अधिक मदद मिलती है यहाँ जो ऐसे जैसे ही खेल आगे बढ़ता है पिच बलेबाजी के लिए अच्छी होती जाती है तो जीत का टीम यहाँ पहले बलेबाजी करना पसंद करेगी इस पिच पर पहली बारी का और सट स्कोर 158 रन है अगर दोनों टीमों के संभावित प्लेइंग 11 की बात करें तो चन्नी सूपर किंग्स की तरब से अजिंके रहाने, रितुराज गायकवार्ट, डेरल नुचल, रविन जड़ेजा, शिवम दूबे, महेन सिंग धोनी, मोहिन अली, दीपक चहर, तुशारती इशपांडे, मुस्तफिजूर रह्मान और मतीसा पथिराना को मौका मिल सकता है जबकि संराइज इधराबाद की तरब से अबशीक शर्मा, ट्रेविस हेड, एडन मारकरम, नितीश कुमार एडी, हेंरिक लासन, सहवाज अहमत, अब्दुल समत, पाट कमिंस, भुवनेश्वर कुमार, मयंक मारकंडे और टीन अटराजन को मौका मिल सकता है अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, यदि आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज क्रिकेट विनर को फॉलो करें और यदि यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेर करना ना भूलें